मंत्री मंदल की सबसे बड़ी बैठाइक हुई जिसमें किमाचल परदेश के गौण के लिए गरीबों के लिए और समाद के सभी वर्गों के लिए बड़े महत्व पूर्ण फैसले लिए गए जिसमें सबसे पहला जो फैसला है कि गौण के अंदर पीने के पानी के लिए जो केंदर से हमें जल जीवन विशन में करोड़ों रुपे मानिये मुदी जी की किर्पा से मिला है और आज इने साड़े चार वर्षों में विवाग ने बहुत अच्छा काम किया और बहुत सारी योजनाएं जो है वो बन करके त्यार हुई है उनके रखर खाब के लिए जो कैबिनिज ने फैसला लिया है उन्ताली सो सतर नए पैरा वर्कर्स जो है वो रखे जाएंगे ग्यारा सो च्टालीस होंगे चार सो असी पैरा फीटर्स होंगे और तेई सो च्टालीस जो है वो मड़ी परपस वर्कर्स होंगे इनका रखर खाब जो है वो किसी ठेकेदार के दौरा नहीं बलकि विवाग के दौरा जो है वो किया जाएगा ये निरने जो है वो देश के अंदर 400 नई 412 नई ग्राम पचायद पे जिनका गठन किया गया था और एक लंबे समय से ये डिमांड आ रही थी कि हमें उनके लिए स्टाफ जो है वो महिया करवाना है जहां 249 पचायद सर्चिवों की प्रक्रिया चल रही है भरने की प्रक्रिया चल रही है शायद एक डेड़ भीने में उस प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाएगा दहीं केविडिट में 399 नई पोस्टें जो है पद जो है वो पचायद सेग्रेटरिस के जो है वो स्रिजित किये है जिसको हमने स्टाफ सेलेक्शन बोर्ड के थू जो है और डारेक्ट रकूर्टमेंट से जो है उनको बहरा जाएगा जो हो इसमें स्रिजित की गिए इसके साथ साथ है एक और मात्रपूर्ण भैसला लिए गया है कि जो वेंच मार्क डिसेवल्टी जो जो परसंस हैं उनके लिए के लास फोर से क्लास थ्री, क्लास वो उनको कोटा जो है वो चार परसेंट जो है उसमें दिया जाएगा ये महत्वपुर्ण फैसला जो है वो इसमें आज सरकार के दोरा लिया गया है एक और हिमाचल परदेश स्टाफ सेलेक्शन कमीशन हमीर पर और हमारे जितने भी बोर्ड हैं इन्वेस्टीज हैं इनको जो इस जो है वो दाइरे में जो है वो इसमें लाया गया है साथ में कैबनेट में एक सब तसील जालग तसील एपना तसील जैसिंगपुर में इसकी कांगड़ा में उससे क्षेतर की वश्यक्ता को देखते हुए इसकी सबकृती दी है इसके अलावा भी जो हमारे यहां पर विड़ो री मेरिज होती थी जिसमें हम पचास हजार रुपय की जो है उसमें मदब करते हैं उसको बखा करके तैस्ट हजार किया गया है और इसके साथ साथ हाटी सी को नो डिफार्ट गरंटी यह सरकार ने दो हजार वाइस तैस के लिए जो है वो इसकी साथ करोड पर तक जो है वो दी गई है इसके अलाबा हमरे जहां परदेश फॉरेस्ट कार्परेशन्स को जो है उसकी सी सी लिमेट जो है तो दस करोड से बखा करके अपने इसको तीस करोड पर किया है मुझे भी राजनित्वी में करीब पचीस वर्ष का समय हुआ है इस मानिय सदन में भी बीस वर्ष का समय लगातार में इस सदन का सदस्या रहा हूँ लेकिन मैंने बीरवदर जी को भी सुना है प्रोफेसर पेवकुमार धुमजी को भी सुना है लेकिन इस तरीके से इस गिरावट तक जो है वो कोई ऐसा नहीं जाता था अगर यह पहली बर हुआ है हिमाचल परदेश की राज़निती में शालिंता है और यह देभ्रभूमी है यritis शालिंता बनी रहनी चाहिए यह नेता नेतरतों का जो है वो एक विशए रहता है या मुझे से लगता है कि मानियात प्रतिपक्ष के डेता को इस तरह की ध्यानिमाजी नहीं करने चाहिए और इस पर जो है वो इस तरह की भाषा को भी वो सहर नहीं करने तो यह धुर्वागयापूरा पूर्ट सिति है कि भरी जाएंगी जबकि 124 अतिरिक्त पोस्टें जो है वो स्रिजित की गई गी और इसी तरह से ग्राम रोजगार चेवग जो काफी दिनों से खाली चल रही है उनको भी 124 पोस्टें जो है वो कैबिनेट के दौरा जो है वो नई स्रिजित जहू की गई है यह परदेश के अंदर ग्रामेंड किशेतरों के अंसर परचाईती राज जो है उसस्थाएं जो है वो इससे द्रेड होंगी क्योंकि पिछले दिनों करीब दो हजार थारा मजब हमारी सरकार बनी थी जहां हम 200- 200 करोड रुपया हम मन्रेगा में खर्च करते थे आज वो बढ़कर के 1160 क्रोड रुण और अगर हम अलगलग विफागों का अलगलग इसमें देखें कि जहां बितियों का पैसा और प्लानिंग का पैसा स्वाशुखारत अभ्यान वो पैसा तो करीब दो भाई हजार करोर से ज्यादा हम आज गाउंग के अंदर जो है वो खर्च कर रहे हैं इसकर के विफाग को श्रक्ता थी अंदर पेंशन का प्राफधान तो पहले से है तो फोड़ा सा नॉमिनल जो है वो इसमें जो है वो बढ़ाया गया है सरकार उस पर विचार कर रही है उसको कमेटी बनाई गई है मनीची सेग्रेटरी के इसमें उसमें जल्दी विचार उस पर किया जाना है उस पर अनवचारिक रूप से उस पर चर्चा हुई है और जल्दी ही हम उनके साथ बैट करके मीटिंग करेंगे और किसी एसले तक जाओ पोड़ेगे नहीं अभी उस पर जो है वो बिचारा दीन है उस पर चर्चा करेंगे